हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में जिसमें बात करने वाले हैं Coastguard एक 2023 बैच के लिए। और यहाँ पे जीके का महा मैराथन करने वाले हैं। मतलब लगभग क्वेश्चन करेंगे तो 50 प्लस ही क्वेश्चन किया जाएगा, क्योंकि 10 मॉक टेस्ट एक साथ डिस्कस करने वाला है। इस पर आपको पता होगा इस प्रैक्टिस सेट का मतलब कि इस क्वेश्चन पेपर का पैंतीस पेपर है इसमें से। ऑलरेडी मैंने आपको इंग्लिश में और इंग्लिश का मॉक टेस्ट और आपका साइंस का मॉक टेस्ट ओके ऑलरेडी करा रखा है, दस से प्लस ही हो चुका है। और इसमें भी अब एक साथ, क्योंकि आपको पता है जीके के पाँच क्वेश्चन आते हैं, ये आपका एग्जाम में भी आपके जीके के पाँच क्वेश्चन ही दिखाई देंगे, इससे ज़्यादा नहीं दिखाई देंगे। तो इसीलिए एक साथ दस मॉक टेस्ट मतलब कि पचास क्वेश्चन करने वाले हैं। तो वीडियो में फुल बने रहिएगा और बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे होंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। सेक्शन वन का है, चाहे आपने जीडी का फॉर्म भरा है, डीवी का फॉर्म भरा है या फिर यांत्रिक का फॉर्म भरा है। सामान्य ज्ञान मतलब जीजीके का महामैराथन अब की बार Coastguard पार होने वाला है, तो जुड़े रहिएगा, चाहे आप जीडी हो, डीवी हो, यांत्रिक, उससे कोई मतलब नहीं है आपको। ये फुल मॉक टेस्ट मतलब कि मॉक टेस्ट क्या मतलब समझिए, एज ए पूरा का पूरा मतलब पचास क्वेश्चन हो रहा है, तो मान लीजिए एक मॉक टेस्ट में पाँच क्वेश्चन आते हैं दस का, तो पाँच दस पचास मतलब कि क्वेश्चन इसमें करने वाले हैं। तो फुल वीडियो देखिएगा, बहुत ज़्यादा आपके एग्जाम में हेल्पफुल रहने वाला है ये वीडियो। इसी तरह आगे मैं आपको चल के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो मैं आपको कराऊंगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए बेनिफिट है। उससे ज़्यादा आप जीके में ना पढ़िएगा, तो मैं बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि उससे ज़्यादा दिमाग ना लगाइएगा जीके में, यानी कि पूरा भूगोल पूरा इतिहास पढ़ने लगे और आना है पाँच क्वेश्चन, तो ज़्यादा दिमाग ना लगाइएगा, जितना बता रहे हैं उतना करिएगा, हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आएगा। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। सपना है Coastguard में जाना है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए एंड इसका pdf आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, आज ही मिल जाएगा, सो वहाँ पे ज़रूर आप लोग ऐड हो जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा समय नहीं लेंगे और ये आपका फर्स्ट मॉक टेस्ट से स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट एक से लेके दस मॉक टेस्ट इसमें डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन से, और फर्स्ट ये वन काउंट कीजिएगा, राइट। भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग जो है उसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन ए है होमी जहांगीर भाभा, बी है बीरबल साहनी, सी है विक्रम साराभाई और सी है एपीजे अब्दुल कलाम। तो फटाफट बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो राइट आंसर क्या होगा पहले का, जल्दी से जल्दी बताइए और तेजी में थोड़ा चलेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, होमी जहांगीर भाभा, जो कि option A is the correct answer हो जाएगा। आपको लास्ट में बताना है कि मेरे 50 में से कितने स्कोर आए, राइट। 50 क्वेश्चन करने वाले हैं तो आपको लास्ट में बताना है और अंतिम तक जरूर रहिएगा भाई साहब। क्वेश्चन नंबर चलेंगे टू पे। शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? आपको बताना है कि शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी। ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, बी है रविन्द्रनाथ टैगोर, सी है टॉमस मैकाले और डी है इनमें से कोई नहीं। तो फटाफट बताना है कि शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी, महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ टैगोर, थॉमस मैकाले या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखते हैं सबसे पहले किसका आंसर आता है। तो मैं आपको बता दूं जो इसका आंसर होने वाला है, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी, तो वो थे रविन्द्रनाथ टैगोर, जो कि option B is the correct answer हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चलेंगे थ्री पे। एंड क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर थ्री है कौन सा शहर कर्क रेखा के सबसे निकट स्थित है। कर्क रेखा आप जानते हैं, कर्क रेखा के सबसे निकट स्थित है। ऑप्शन ए है दिल्ली, ऑप्शन बी है नागपुर, ऑप्शन सी है कोलकाता और डी है जोधपुर। तो कौन सा जो शहर है, नगर है, वो जो आपके कर्क रेखा के निकट स्थित है, मतलब कि सबसे निकट स्थित हो गए, तो आपका आंसर होगा दिल्ली, नागपुर, कोलकाता, जोधपुर। देखते हैं सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। तो मैं आपको बता दूं ये जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Kolkata is the right answer. जो कर्क रेखा के सबसे निकट स्थित है वो कौन है, कोलकाता शहर है आपका। और एक चीज़ और बात बता दूं आपको, आपका एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग है तो सारे क्वेश्चन का गलत या सही अगर नहीं भी पता है तो भी आप आंसर लगाने की कोशिश कीजिएगा। ओके, चलेंगे क्वेश्चन नंबर फोर पे। एंड क्वेश्चन नंबर आपका फोर में दिया गया है शेरगढ़ अभ्यारण्य किस नदी के किनारे स्थित है। ओके, शेरगढ़ अभ्यारण्य किस नदी के किनारे है, इससे आपके एग्जाम में मतलब अभ्यारण्य से मतलब कि इससे आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन मिलेगा तो आपको बताना होगा। मैं आपको कराऊंगा जो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके ओके एग्जाम से ठीक 20 से 25 दिन पहले। शेरगढ़ अभ्यारण्य किस नदी के किनारे है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन ए है चंबल, बी है परवन, सी है बनास और डी है गंभीरी। ओके, तो शेरगढ़ अभ्यारण्य किस नदी के किनारे स्थित है, चंबल, परवन, बनास, गंभीरी। आपको बताना है कि right answer question number four का क्या होगा। ओके, और यहाँ पे आप लोग अट्ठाईस उनतीस ना गिनिएगा, इसे फोर ही गिनिएगा जैसे जैसे मैं बोल रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर है और फोर का बताना है कि राइट आंसर क्या होगा। चलिए मैं इसको बता दूं, जो शेरगढ़ अभ्यारण्य है वो परवन नदी के किनारे स्थित है, जो कि option B is the correct answer हो जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव पे, जो कि लास्ट क्वेश्चन है आपका फर्स्ट मॉक टेस्ट का। इसके बाद सेकंड मॉक टेस्ट डिस्कस करेंगे। ओके, तो आपको जुड़े रहना है। ये है नंबर क्वेश्चन फाइव, चंबल नदी का उद्गम कहाँ से होता है। ओके, उद्गम स्थान कहाँ से है, मतलब कि ऑप्शन ए है बूंदी की पहाड़ियों से, ऑप्शन बी है छप्पन की पहाड़ियों से, ऑप्शन सी है जाना जाना पाओ की पहाड़ियों से, ऑप्शन डी है खमनौर की पहाड़ियों से। तो राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर फाइव का आपको बताना है कि राइट आंसर कौन सा होगा। जल्दी से जल्दी बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। ओके, तो देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या हो जाएगा। तो मैं आपको बता दूं इसका आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, जाना पाओ पहाड़ियों से, जो कि option C is the correct answer हो जाएगा। एंड चलेंगे question sorry mock test number two पे। फर्स्ट मॉक टेस्ट हमने डिस्कस कर लिया और मॉक टेस्ट नंबर आपके पाँच में से कितने स्कोर है वो बताइएगा कि मेरे पाँच में से चार आए, तीन आए, जो भी आए वो बता दीजिए। ओके, उसके बाद हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर फिर से वन स्टार्ट करेंगे। मॉक टेस्ट नंबर होने वाला है टू और मॉक टेस्ट नंबर टू में देखिए क्वेश्चन नंबर वन से फिर या फिर इसे सिक्स काउंट करिए, राइट।
सिक्स नंबर काउंट कीजिए। विश्व समुद्र दिवस कब मनाया जाता है? विश्व समुद्र दिवस आपको बताना है कब मनाया जाता है। ओके, एक क्वेश्चन आपके दिवस से भी आएगा, तो क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताते चल रहा हूँ। ऑप्शन ए है तीन जुलाई, ऑप्शन बी है दस जुलाई, ऑप्शन सी है आठ जून, ऑप्शन सी डी है इनमें से कोई नहीं। विश्व समुद्र दिवस कब मनाया जाता है आपको बताना है, तीन जुलाई, दस जुलाई, आठ जून या फिर इनमें से कोई नहीं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, चलिए बताइए जल्दी से जल्दी। तो जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विश्व समुद्र दिवस मनाया जाता है आठ जून को, राइट। तो C is the correct answer हो जाएगा, आठ जून आपका करेक्ट आंसर होगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर टू पे, सॉरी क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत और डैश डैश का स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त है। भारत का तो आपको पता है कि पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, इंडिपेंडेंस जो मनाया जाता है वो भारत का कितने तारीख को, पंद्रह अगस्त को मनाया जाता है। लेकिन एक देश और भी है जिसका स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त को ही मनाया जाता है, उस देश का आपको नाम बताना है। और ऑप्शन में दिया है, और ए में दिया है दक्षिण कोरिया, बी है दक्षिण अफ्रीका, सी है इंडोनेशिया, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो सेवन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है, और देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो मैं मैं आपको बता दूं इसका जो आंसर होने वाला है वो हो जाएगा क्या, राइट आंसर वो हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका या कोरिया, कोरिया होगा या अफ्रीका होगा, तो वो होगा कोरिया, जो कि option A is the correct answer हो जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर आपका, क्वेश्चन नंबर चलेंगे एट पे। क्वेश्चन एट में दिया है लाला लाजपत राय किस पुस्तक के लेखक हैं? लाला लाजपत राय किस पुस्तक के लेखक हैं? क्वेश्चन नंबर एट है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। लाला लाजपत राय किस पुस्तक के लेखक हैं? कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जहां से आपके क्वेश्चन बनते हैं, वो मैं आपको कराऊंगा, और इसमें भी उसी टाइप से क्वेश्चन रखा गया है। तो लाला लाजपत किस राय, सॉरी लाला लाजपत राय किस पुस्तक के लेखक है? ऑप्शन ए है इंडिया, बी है स्वराज हिंद, सी है मदर इंडिया और डी में है अनहैप्पी इंडिया। तो राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर एट का, देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो लाला लाजपत राय जो किस पुस्तक के लेखक है वो है अनहैप्पी इंडिया, जो कि option D is the correct answer हो जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर आपके नाइन पे। एंड क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या दिया है? क्वेश्चन नंबर नाइन में दिया है जिम कार्बेट नेशनल पार्क संग्रहालय कहाँ स्थापित है? जिम कार्बेट नेशनल पार्क संग्रहालय पूछ रहा है, राइट, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, संग्रहालय कहाँ स्थापित है? ऑप्शन ए है काला डूंगी, ऑप्शन बी है काशीपुर, सी में दिया है अल्मोड़ा और डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। जो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर हो जाएगा जिम कार्बेट नेशनल पार्क संग्रहालय, जिसे म्यूजियम बोले दिए दिए बोल दीजिए, कहाँ स्थित स्थापित है, तो वो होगा कौन सा होगा? ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा, कौन सा होगा? तो होगा काला नुग्गी, जो कि option A is the correct answer हो जाएगा। चलेंगे अपने दसवां नंबर क्वेश्चन पे। एंड क्वेश्चन नंबर टेन में क्या दिया है वो देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर टेन में आपका दिया गया है निम्न में निम्न में कौन सार्क के सदस्य हैं? सार्क आपको पता है, सार्क में देश आते हैं, कई सारे देश आते हैं, तो कौन सदस्य है इसमें से बताना है। ऑप्शन ए है भारत, बी है श्रीलंका, सी है अफगानिस्तान और डी है उपरोक्त सभी। तो थर्टी का आंसर क्या होगा आपको बताना है। तो निम्न में कौन सार्क के सदस्य आपको बताना है। तो मैं आपको बता दूं, सार्क के जो सदस्य हैं, जो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, ये चारों ही ऑप्शन सही है। तो आपके भारत भी होगा, श्रीलंका भी होगा और अफगानिस्तान भी राइट आंसर होगा। तो इसमें से डी आप लगा लीजिए, राइट आंसर डी हो जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। एंड क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या दिया है? क्वेश्चन नंबर इलेवन दिया गया है राले गांव गांव सिद्धि गांव की संपन्नता लाने से कौन समाज सेवी जुड़ा है? यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चलेंगे इलेवन है ये, ध्यान दीजिएगा। राले गांव सिद्धि गांव की संपन्नता लाने से कौन समाज सेवी जुड़ा है? ऑप्शन ए में दिया है अन्ना हजारे, बी है बहुगुणा, सी है राजेंद्र सिंह और डी है इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा वो आपको बताना है कि रालेगांव सिद्धि गांव की स्थापना लाने से कौन समाज सेवी जुड़ा है। ऑप्शन अन्ना हजारे, बहुगुणा, राजेंद्र सिंह, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, जल्दी से जल्दी बता दीजिए क्वेश्चन नंबर इलेवन का। तो चलिए इसका आंसर मैं बता देता हूँ। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा अन्ना हजारे, क्योंकि option A is the correct answer हो जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। एंड क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व दिया है विश्व में सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है। मेरे ख्याल से ये सभी को पता होगा और नहीं पता है तो मैं यहाँ पे बता भी दूंगा। ये क्वेश्चन आपके नेवी के एग्जाम में आया है, नेवी में ऑलरेडी आ चुका है। विश्व में सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है? ऑप्शन ए है सिलचर, बी है चेरापूंजी, डी है सॉरी सी है मसीनाराम और डी है गुवाहाटी। तो राइट आंसर क्या होगा? विश्व में सर्वाधिक वर्षा, विश्व में बात कर रहे हैं सर्वाधिक वर्षा कहाँ पे होती है वो आपको बताना है। राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर क्या होगा चलिए बता दीजिए फटाफट, देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो मैं आपको बता दूं जो ये राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मसीनाराम, जो कि option C is the correct answer हो जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर आपके थर्टीन पे, क्वेश्चन नंबर चलेंगे थर्टीन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में द्रोणाचार्य पुरस्कार संबंधित है, तो आपको बताना है कि द्रोणाचार्य जो पुरस्कार दिया जाता है किससे संबंधित है, मतलब कि चिकित्सा के क्षेत्र में दिया जाता है या फिर खेल प्रशिक्षक से संबंधित है या फिर इंजीनियरिंग से संबंधित है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो द्रोणाचार्य पुरस्कार संबंधित है, अगर आपको थोड़ा सा भी पता होगा तो आप ज़रूर बता दीजिएगा कि द्रोणाचार्य पुरस्कार संबंधित है किस चीज़ से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर है आपका थर्टीन और थर्टीन नंबर क्वेश्चन का देखते हैं सबसे पहले आंसर कौन देता है। तो मैं आपको बता दूं द्रोणाचार्य पुरस्कार जो संबंधित है वह है खेल प्रशिक्षक से संबंधित है। तो B is the correct answer हो जाएगा। हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर कितने पे? 14 पे। क्वेश्चन नंबर चलेंगे 14 पे। चौदह नंबर क्वेश्चन है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई साहब, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन ए है पेरिस, बी है हेग, सी है न्यूयॉर्क और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है आपको बताना है कि राइट आंसर क्या होगा। यूनेस्को का मुख्यालय देखिए सबसे पहले कौन बताता है, चलिए मैं बता दूं, क्वेश्चन है हमारा फोर्टीन क्वेश्चन नंबर है और मैं बता दूं यूनेस्को का जो मुख्यालय है वो है आपका कहाँ पे है, पेरिस में है, जो कि option A is the correct answer हो जाएगा। हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या दिया है वो भी देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में दिया गया है भारत में स्वर्णिम चतुर्भुज चतुर्भुज परियोजना इससे संबंधित है, मतलब किससे संबंधित है वो आपको बताना है। वो क्वेश्चन नंबर है आपका फिफ्टीन नंबर, ये ध्यान देना है। भारत में स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जो संबंधित है किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है सड़क से संबंधित है क्या, बी है रेलवे से, सी है खनन से और डी है ग्रामीण विकास से। तो राइट आंसर क्या होगा आपको बताना होगा। भारत में स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किससे संबंधित है, सड़क, रेलवे, खनन या फिर ग्रामीण विकास। तो राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का, देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना संबंधित है वो है सड़क से, तो ए इज द आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे, राइट, तो ध्यान देना है। चलेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके। और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में दिया है पानीपत का पहला युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था और ये किनके बीच में लड़ा गया था वो आपको बताना है। ऑप्शन ए में दिया है बाबर और हुमायूं, बी में दिया है बाबर और इब्राहिम लोदी और सी में दिया है बाबर और राणा संगा और डी दिया है अकबर और हेमू। तो पंद्रह सौ छब्बीस में पहली लड़ाई हुई और किसके किसके बीच में हुई? बाबर हुमायूं, बाबर इब्राहिम लोदी, बाबर राणा संगा, अकबर और हेमू। ये आपको बताना है। एक क्वेश्चन मैं आपको आउटपुट यहाँ पे करूंगा। पंद्रह सौ छब्बीस में आपको याद रखना है कि पहला युद्ध हुआ था पानीपत का और कौन जीता था वो आपको बताना है। देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। मैं इसका आंसर बता दूं कि पानीपत का जो पहला युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ा गया था, जो कि option B is the correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह पे चलेंगे। कौन सी खाड़ी भारत के सर्वाधिक दक्षिण दक्षिण दक्षिणांत में है? वो आपको बताना है कि कौन सी खाड़ी जो है भारत के सर्वाधिक दक्षिण दक्षिणांत में है। ऑप्शन ए है मन्नार की खाड़ी, बी में दिया है कच्छ की खाड़ी और सी में दिया है कम खंभात की खाड़ी और डी है अंडमान की खाड़ी। तो राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। और देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो इसका आंसर हो जाएगा कौन सी खाड़ी जो है भारत के सर्वाधिक दक्षिण में है, तो मैं आपको बता दूं वो है आपकी खंभात की खाड़ी, जो कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग को अच्छा लग रहा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो चल रहे हैं आपके एग्जाम में, अगर आपका सपोर्ट रहा तो बहुत कुछ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट भी प्रोवाइड किया जाएगा और ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट ही चल रहा है। इसका पीडीएफ भी दिया जाएगा।
चलेंगे क्वेश्चन नंबर 18 पे। क्वेश्चन नंबर 18 में दिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका इसका एक उदाहरण है। किस चीज़ का उदाहरण है वो आपको बताना है। ओके, ऑप्शन ए में दिया है समाजवादी अर्थव्यवस्था का, ऑप्शन बी में दिया है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का, सी में दिया गया है मिश्रित अर्थव्यवस्था का, और डी में दिया है इन उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो संयुक्त राज्य जो अमेरिका इस किसका उदाहरण है, किसका एक उदाहरण आपको बताना है, समाजवादी, पूंजीवादी या फिर मिश्रित, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर 18 का कितना हो जाएगा, देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो संयुक्त राज्य जो अमेरिका जो है वो उदाहरण है पूंजी, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का, जो कि B is the correct answer हो जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर किसने पे, तो क्वेश्चन नंबर 19 पे। उन्नीस में दिया है निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय लोकतंत्र का एक मुख्य लक्षण है। भारतीय लोकतंत्र का बताना है, भारतीय लोकतंत्र का एक मुख्य लक्षण है। ऑप्शन ए में दिया है उच्चतम न्यायालय, बी है राष्ट्रपति, सी है संसद और डी है निर्वाचन चुनाव आयोग। आपको ये जो मॉक टेस्ट रखा गया है ये सारे मतलब जिस तरीके से क्वेश्चन एग्जाम में पुट किया जाता है सेम आपका समझिए पेपर लीक करने जा रहे हैं, पेपर लीक हो रहा है। आपको ये नोट करते चलना है, इसका पीडीएफ मिल जाएगा, आप इसको ध्यान में रखिएगा। पीडीएफ से ही नोट करने की ज़रूरत भी नहीं है, पीडीएफ मिलेगा ही, फिर आपको टेलीग्राम पर जुड़ जाइए। ओके, तो कौन सा भारतीय लोकतंत्र का एक मुख्य लक्षण है वो आपको बताना है। ऑप्शन है उच्चतम न्यायालय, राष्ट्रपति, संसद, निर्वाचन आयोग, चुनाव आयोग। तो राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 19 का, तो मैं बता दूं आपको इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उच्चतम न्यायालय, जो कि option A is the correct answer होगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर 20 पे। एंड क्वेश्चन नंबर 20 में क्या दिया है, तो क्वेश्चन नंबर 20 में दिया गया है भारतीय अंतरिक्ष संगठन द्वारा भेजा गया पहला उपग्रह था। आपको बताना है कि पहला उपग्रह कौन सा था। क्वेश्चन नंबर है आपका 20 और ध्यान में रखना है भारतीय अंतरिक्ष संगठन द्वारा भेजा गया पहला उपग्रह था। ऑप्शन ए है रोहिणी, बी है भास्कर, सी है आर्यभट्ट और डी है पृथ्वी। तो राइट आंसर क्या होगा अब आपको बताना है कि भारतीय अंतरिक्ष संगठन द्वारा भेजा गया पहला उपग्रह था रोहिणी, भास्कर, आर्यभट्ट, पृथ्वी। सबसे पहले देखते हैं कौन बताता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम से, मतलब एग्जाम के रिलेटेड जो क्वेश्चन जो ऐसा टिप एग्जाम में पूछा जाता है वही क्वेश्चन आपके रखे गए हैं। कुछ बच्चों को कोई कोई क्वेश्चन ईजी भी लग रहा होगा बट इतना भी ईजी नहीं है। ओके, तो आपको ध्यान में रखते चलना है। तो मैं आपको बता दूं भारतीय अंतरिक्ष संगठन द्वारा भेजा गया पहला उपग्रह कौन सा था। तो चलिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में डाल दूं, एच डब्ल्यू में है और इसको देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। राइट, इसका आंसर कौन देता है सबसे पहले। चलिए ओके, चलेंगे क्वेश्चन नंबर 21 पे। राइट, नंबर 21 से क्वेश्चन नंबर 21 में दिया है बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी वो आपको बताना है। ऑप्शन ए में दिया है पानीपत की दूसरी लड़ाई, बी में दिया है पानीपत की प्रथम लड़ाई, ऑप्शन सी में दिया है पानीपत की तीसरी लड़ाई और डी में दिया है खानवा का युद्ध। ओके, अभी मैं अभी फिलहाल अभी तुरंत ही बता के आ रहा हूँ कि बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में जो मध्य लड़ाई लड़ी गई थी वो कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी।
चलिए देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है इसका राइट आंसर क्या होगा। तो पिछला आपने मॉक टेस्ट अगर लगाया तो उसमें आपको बताया था कि पानीपत की जो पहली लड़ाई लड़ी गई थी वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ी गई थी और कब लड़ी गई थी? 1526 में लड़ी गई थी, राइट। आपसे मैंने एक क्वेश्चन पूछा था कि कौन जीता था, वो अभी आप बता दीजिए फटाफट। और चलेंगे क्वेश्चन नंबर आपके कितने पे, 22 पे। क्वेश्चन नंबर 22 में दिया गया है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए जा-, दिया जाता है। जैसे मैंने बताया द्रोणाचार्य पुरस्कार संबंधित है खेल प्रशिक्षक के लिए, उसी तरह शांति स्वरूप भटनागर जो पुरस्कार है किस क्षेत्र में दिया जाता है वो आपको बताना है। ऑप्शन ए में दिया है विज्ञान में, बी में दिया है साहित्य में, सी में दिया है संगीत और डी में सिनेमा। विज्ञान, साहित्य, संगीत और सिनेमा। चलिए बताइए राइट आंसर क्या होगा। और देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर। चलिए राइट आंसर कौन देता है देखते हैं। तो मैं आपको बता दूं ये आंसर हो जाएगा आपका क्या होगा, तो ये विज्ञान के क्षेत्र में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है विज्ञान के क्षेत्र में, जो कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर 23 पे। क्वेश्चन नंबर 23 पे देवधर ट्रॉफी किस खेल से जुड़ा है? क्वेश्चन नंबर है 23, देवधर ट्रॉफी जो है किस खेल से जुड़ा है वो आपको बताना है। ओके, ऑप्शन ए में दिया है फुटबॉल, बी है हॉकी, सी है क्रिकेट और डी है वेट लिफ्टिंग। एक आपको मैं प्लेलिस्ट बताना चाहूँगा, एक मेरे चैनल पे जाके चेक कीजिए, जीके का जादू एक प्लेलिस्ट बना है, उससे आप लोग जीके कंप्लीट कीजिए, बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगा। ये वीडियो देखने के बाद आप उसके बाद उसमें जाइएगा, उसमें कुछ टॉपिक वाइज मैंने क्लियर कर रखा है, तो वो भी आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए, देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है, क्वेश्चन नंबर है 23 और इसका राइट आंसर क्या होगा, चलिए ये मेरे ख्याल से सभी लोग बता देंगे। ये जो ट्रॉफी संबंधित है वो है क्रिकेट से संबंधित है। ओके ओके, चलिए एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछूंगा कि डूरंड कप जो संबंधित है किस खेल से संबंधित है वो आपको बताना है। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है वो आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। चलिए क्वेश्चन नंबर चलेंगे 24 पे। क्वेश्चन नंबर 24 में दिया गया है बिस्मिल्लाह खां किस वादक, वादक यंत्र से जुड़े हुए थे वो आपको बताना है। जो बिस्मिल्लाह खां थे किस वादक यंत्र से जुड़े हुए थे, वो क्या बजाते थे? शहनाई बजाते थे, बांसुरी बजाते थे, तबला बजाते थे या फिर संतूर बजाते थे? तो क्या बजाते थे वो आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर है आपका 24 और 24 का राइट आंसर क्या होगा? तो बिस्मिल्लाह खां जो बजाते थे वो क्या बजाते थे? तो वो भाई साहब तबला बजाते थे, जो कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर 25 पे। क्वेश्चन नंबर 25 पे, क्वेश्चन नंबर 25 में दिया गया है कि भारत चीन के मध्य कौन सी सीमा रेखा है, आपको बताना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा सीमा रेखा जो आपका भारत और चीन के मध्य है? ऑप्शन ए में दिया है डूरंड, बी है रेड किलायन, सी है मैकमोहन और डी है सैंतवीं सैंतीसवीं समांतर रेखा। तो आपको बताना है कि भारत चीन के मध्य कौन सी रेखा सीमा से सीमा रेखा है, वो आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फाइव और राइट आंसर क्या हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव का वो हो जाएगा, क्या होगा? तो वो होगा मैकमोहन रेखा जो है भारत चीन के बीच में। एक आपसे रेड क्लिफ जो रेखा है किससे आपको जुड़ा हुआ है? भारत और साथ में किस देश के साथ संबंध, भारत और किस देश के मध्य जो सीमा रेखा है वो है रेड क्लिफ रेखा है, वो आपको बताना है। देश का नाम बताइए, रेड क्लिफ के से संबंध सीमा रेखा है। चलेंगे क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, क्वेश्चन नंबर हाँ ट्वेंटी फाइव और ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है। ओके, एड्स दिवस कब मनाया जाता है? राइट, एड्स दिवस कब मनाया जाता है? और ये मैं आपको बता दूं ज़्यादा दिन नहीं है, ये आने वाला भी है। एड्स दिवस कब मनाया जाता है और इससे आपको पता ही चली गया होगा। अब मैंने आंसर ही बता दिया क्योंकि आपको पता है जो आने वाला है वो तो दो ही महीना बचा है, एक तो नवंबर बचा है और एक दिसंबर बचा है, राइट। तो सी और डी तो आंसर होगा नहीं। अब इसी से दिमाग लगे कि दस दिसंबर होगा कि एक दिसंबर होगा, तो ऑप्शन ए राइट होगा कि बी राइट होगा आपको बताना है। तो एड्स दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर देखते हैं सबसे पहले कौन देता है। राइट आंसर हो जाएगा एक दिसंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो एड्स दिवस मनाया जाता है एक दिसंबर को मनाया जाता है। हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर आपके ट्वेंटी सेवन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में दिया गया है कि सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है, वो आपको बताना है। ऑप्शन ए है बुध, बी है मंगल और सी है शुक्र और डी है बृहस्पति। और भाई साहब मैं बता दे रहा हूँ, अगर आपने पैंतीस मॉक टेस्ट जितना करा रहा है उतना कर लिए ना तो आपको पूरा का पूरा पेपर लिख कर दिया जाएगा। यहाँ पे आप पेशेंस रखिए और थोड़ा सा विश्वास कीजिए। विश्वास है तो आप चैनल पर रुक सकते हैं, अदरवाइज़ एक बार जाके अदर चैनल पर भी विजिट कर लीजिए अगर आपका मर्जी है तो। तो सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह है बुध, मंगल, शुक्र, बृहस्पति। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्योंकि <clears throat> जीके में आप लोग को हो सकता है कि बहुत सारे लोग आपको पढ़ा रहे होंगे, शुरू से लेके अंत तक पढ़ाते जाएंगे, पढ़ाते जाएंगे, पढ़ाते जाएंगे, पूरा भूगोल पढ़ा दिया, पूरा हिस्ट्री पढ़ा दिया, पूरा तो उससे बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम होगा। आपको इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करना जीके पे, ज़्यादा से ज़्यादा सेक्शन वन के लिए मॉक डिस्कस करना है मैथ पे, मैथ का जो कि अर्थमेटिक का पोर्शन है। उसके बाद सेक्शन टू में जो आपका आता है फिजिक्स पच्चीस क्वेश्चन, पच्चीस क्वेश्चन मैथ के टेक्निकल वाला, इस पर फोकस करना है क्योंकि इंग्लिश वाले बच्चे इंग्लिश लगभग सभी लोग बना लेते हैं, इंग्लिश आपका बना लेंगे, जीके बना लेंगे, रीजनिंग भी आसान आता है वो भी बना लेंगे, साइंस भी बना लेंगे, जितना मैं करा रहा हूँ उतना कर लीजिए, इंग्लिश भी हो जाएगा, साइंस भी हो जाएगा और जीके भी हो जाएगा। और कुछ आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक जो रीजनिंग के आते हैं वो भी मैं करा दूंगा। बस मैथ का मैं ट्राई कर रहा हूँ, कोई बेस्ट आपको पढ़ाने वाला मिल जाए तो मैं आपको लिए करूँगा कुछ। ओके, बाकी फिजिक्स का भी मॉक टेस्ट मैं लगाऊंगा।
चलेंगे ट्वेंटी सेवन का जो सबसे सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है वो बुध, मंगल, शुक्र, बृहस्पति। राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है और देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बुध, जो कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर 28 पे। क्वेश्चन नंबर 28 में दिया गया है आपका 28 में दिया है संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ है? बी है लंदन, सॉरी ए है लंदन, बी है जेनेवा और सी है वियना और डी है पेरिस। तो राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 28 का? तो इस जो राइट आंसर होगा वो संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन का जो आपका मुख्यालय हेडक्वार्टर है वो होगा जेनेवा में और बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर 29 पे और क्वेश्चन नंबर 29 में दिया गया है गांधी जी की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र सम्मेलन कब और कहाँ हुआ था? एकमात्र सम्मेलन हुआ था और कहाँ पे हुआ था, कब हुआ था, ये आपको बताना है। और उसमें अध्यक्ष जो थे गांधी जी की अध्यक्षता में हुई थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र सम्मेलन। ओके, ऑप्शन ए में दिया है 1921 अहमदाबाद, बी में दिया है 1924 बेलगांव, सी में दिया है 1925 कानपुर और डी में दिया है 1927 मद्रास। थोड़ा सा सर्दी हुआ है तो आपको सॉरी उसके लिए डिस्टर्ब हो रहा होगा। मात्र सम्मेलन आपको बताना है कि गांधी जी की अध्यक्षता में कौन सा हुआ था। ओके, तो सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन का आंसर कौन देता है। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी नाइन और इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा होगा, नाइनटीन नाइनटीन सभी में नाइनटीन ही है, वो हो जाएगा नाइनटीन ट्वेंटी फोर बेलगांव, जो कि ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी में दिया गया है विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है आपको बताना है। ऑप्शन ए में दिया है एक अप्रैल, बी है चौबीस अक्टूबर और सी है चौदह अगस्त और डी है सात अप्रैल। ये तीन चीज़ तो बीत गए हैं और एक आने वाला है चौबीस अक्टूबर। देखते हैं कौन सा राइट आंसर होगा, आपको बता देना है क्वेश्चन नंबर थर्टी का। तो चलिए मैं आपको बता दूं, अब बहुत सारे बच्चे चौबीस अक्टूबर टिक कर देंगे जिसको नहीं पता होगा, बट ये आपका आंसर गलत हो जाएगा। जो विश्व स्वास्थ्य दिवस होगा वो मनाया जाता है सात अप्रैल को, जो कि ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। अब हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे। हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे, इसे थर्टी वन काउंट कीजिएगा। ब्रह्म समाज के स्थापक स्था, संस्थापक कौन थे? और अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। अगर सच में सपना है Coastguard में तो बिल्कुल भी वीडियो स्किप ना कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसका पीडीएफ मिलेगा टेलीग्राम पे ऐड हो जाए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। रामकृष्ण परमहंस, बी में दिया है स्वामी दयानंद, सी में दिया है राजा राम मोहन राय और डी में दिया है स्वामी विवेकानंद। तो ब्रह्म समाज के समाज के संस्थापक कौन थे? रामकृष्ण परमहंस, स्वामी दयानंद या फिर राजा राम मोहन राय या फिर डी में दिया है स्वामी विवेकानंद। तो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा?
ओके, तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। क्वेश्चन नंबर है थर्टी वन और थर्टी वन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा राजा राम मोहन राय, जो कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो भी क्वेश्चन चल रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट ही चल रहे हैं। चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे। थर्टी टू पे आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ पर की गई? ऑप्शन ए में दिया है भूटान, बी में दिया है रंगून, सी में दिया है सिंगापुर और डी में दिया है टोक्यो। तो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ पर की गई? भूटान, रंगून, सिंगापुर, टोक्यो। आपको बताना है। राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है और इसका आंसर क्या होगा। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ पर हुई वो आपको बताना है और इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। ये आपके लिए एच डब्ल्यू है। चलिए और देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। और अभी भी आप बताना चाहें तो बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, या फिर बाद में भी आप सेशन एंड होने के बाद भी आप बता सकते हैं। चलेंगे क्वेश्चन नंबर आपके कितने नंबर पे, क्वेश्चन नंबर चलेंगे थर्टी टू हो गया था थर्टी थ्री पे, राइट थर्टी थ्री पे। भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत का वाइसराय कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया भी एग्जाम में। भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत का वाइसराय कौन था? ऑप्शन ए है, हो सकता है आपकी बार आपके एग्जाम में ये देखने को मिल जाए। भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत का वाइसराय कौन था? ओके, माउंटबेटन, क्रिपर्स या फिर लिन लियो लियोगो या फिर वेवेल। माउंटबेटन, क्रिपर्स, लिन लियोनो या फिर वेवेल। तो राइट आंसर क्या होगा? भारत छोड़ो आंदोलन के समय जो भारत का वाइसराय था वो कौन था? क्वेश्चन नंबर आपका बताना है थर्टी थ्री और थर्टी थ्री का राइट आंसर क्या होगा? देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। मैं आपको बता दूं वो जो था वो था लिन लियोगो, लिन लियोगो ट्वेंटी एट मतलब कि थर्टी थ्री का राइट आंसर। चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे, राइट थर्टी फोर में दिया गया है पर्ल हार्बर किस देश में है? ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर और क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का है पर्ल हार्बर किस देश में है? ओके, ऑप्शन ए है इंग्लैंड, बी है जापान, सी है अमेरिका और डी है रूस, राइट। तो बताना है पर्ल हार्बर किस देश में, इंग्लैंड, जापान, अमेरिका, रूस। राइट आंसर क्या होगा थर्टी फोर का। और देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो मैं आपको बता दूं ये जो पर्ल हार्बर है वो है अमेरिका में, जो कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर आपके थर्टी फाइव पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपका एग्जाम के रिगार्डिंग। चलिए इसे देखते हैं नौसेना की कितनी कमान है। ऑप्शन ए है छः, पाँच, चार और दो। छः, पाँच, चार, दो, नौसेना की कितनी कमान है? थर्टी फाइव का राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी फाइव का राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। तो मैं आपको बता दूं नौसेना की कितनी कमान है, जल्दी से जल्दी बताइए, जल्दी से जल्दी बता दीजिए।
तो ये क्वेश्चन किसके लिए? ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए मैंने रख दिया कि बता दिया जाए। चलिए मैं इसको बता ही देता हूँ। नौसेना में की कितनी कमान है? वो है चार कमान है, जो कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर, ये आपका थर्टी फाइव कंप्लीट हुआ। थर्टी फाइव में आपके कितने राइट आंसर हुए आपको बताना है कि थर्टी फाइव में आपके स्कोर कितना रहा, तीस रहा, बीस रहा या फिर पच्चीस रहा, बताना है कि ओके जो आंसर वही बताना है। आपका गलत हो रहा है, निगेटिव मार्किंग तो है नहीं, तो आंसर सभी को टिक करना है। और चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पे, ये ध्यान देना है, थर्टी सिक्स नंबर है। ग्रीनविच मीन टाइम से भारत का समय है, ग्रीनविच मीन टाइम से भारत का समय है। ऑप्शन ए है दो घंटे आगे, बी है साढ़े पाँच घंटे पीछे, सी है साढ़े पाँच घंटे आगे या फिर चार घंटे आगे। बताना है ग्रीनविच मीन टाइम से भारत का समय जो है पीछे है कितने घंटे, कितने हैं पीछे, या साढ़े पाँच घंटे पीछे, साढ़े पाँच घंटे आगे, चार घंटे आगे या फिर दो घंटे आगे। तो राइट आंसर क्या होगा? थर्टीन सिक्स नंबर क्वेश्चन है, देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो चलिए इसका राइट आंसर मैं बता दूं, ग्रीनविच टाइम से भारत का समय जो है साढ़े पाँच घंटे आगे है, जो कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर कितना नंबर ये था, थर्टी सिक्स था। अब चलेंगे थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है थर्टी सेवन और थर्टी सेवन का राइट आंसर क्या होगा? भारत का मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? जो मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है आपको बताना है। भारत के ऑप्शन ए है संसद करते हैं, बी है कानून मंत्री, सी है राष्ट्रपति और डी है प्रधानमंत्री। ओके, हर टॉपिक से जो आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जहां से क्वेश्चन बनते हैं, जिस टाइप के बनते हैं वही क्वेश्चन इसमें रखा गया है, आपको भी समझ में आ रहा होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर है थर्टी सेवन और थर्टी सेवन का राइट आंसर क्या होगा देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो मैं आपको बता दूं जो मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करता है वो कौन करता है, वो करता है राष्ट्रपति, जो कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, चलेंगे क्वेश्चन नंबर अड़तीस पे, जो कि अड़तीस नंबर क्वेश्चन है आपका, थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है। किंग मार्टिन लूथर कौन है? किंग जो मार्टिन लूथर था वो कौन था है बताना है आपको। ऑप्शन ए है अमेरिका के निग्रो नेता थे, ऑप्शन ए है सत्रह छिहत्तर में अमेरिका के राजा, सी में दिया है ब्रिटेन के उन्नीसवीं सदी में राजा, या फिर डी में दिया है गुयाना के राजा। किंग मार्टिन लूथर कौन थे आपको बताना है और इसका राइट आंसर देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो जो किंग मार्टिन लूथर थे वो कौन थे? अमेरिका के निग्रो नेता थे, राइट, जो कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे, राइट, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में दिया गया है निम्नोक्त में, क्वेश्चन नंबर है थर्टी नाइन और निम्नोक्त में कौन सी विश्व की सबसे लंबी नदी है आपको बताना है। ऑप्शन ए है अमेजन, बी है यांगशी यांग क्यांग और सी है नील और डी है मिसी, मिसिसिपी मिसौरी। आपको बताना है कि कौन सी विश्व की सबसे लंबी नदी है। मेरे ख्याल से ये सबको पता होगा कि सबसे लंबी नदी आपको बताना है, यहाँ पे ध्यान देना है, इसमें सबसे लंबी नदी बताना है, गहरी नदी नहीं बताना है, वो आपको ध्यान में दीजिएगा। विश्व की सबसे लंबी नदी आपको बताना है, अमेजन, यांग क्यांग।
उसके बाद है नील या फिर मिसिसिपी मिसौरी। तो राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर है थर्टी नाइन और थर्टी नाइन का देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो मैं बता दूं आपको, विश्व की सबसे लंबी जो नदी है वो है नील नदी है, जो कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर कितने पे? क्वेश्चन नंबर चलेंगे फोर्टी पे, राइट। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी नंबर, सी बर्ड निम्न में से किसका नाम है? सी बर्ड किसका नाम है आपको बताना है। ऑप्शन में दिया गया है कारवार के नेवल बेस का, बी में दिया है जामनगर के नेवल बेस का, सी में दिया है गोवा के नेवल बेस का, या फिर बॉम्बे हाई में पेट्रोल बेस का। अब आपको बताना है, ये तो ध्यान में है सभी है बेसी बेस, और किस बेस का है? नेवल बेस का, नेवल बेस का, नेवल बेस का या फिर पेट्रोल बेस का। मतलब कारवार के नेवल बेस का, जामनगर के नेवल बेस का, गोवा के नेवल बेस का, बॉम्बे हाई में हाई में पेट्रोल बेस का। तो फोर्टी नंबर क्वेश्चन का देखते हैं सबसे पहले कौन आंसर देता है। तो मैं आपको बता दूं, जो सी बर्ड किसका नाम है? सी बर्ड नाम है कारवार के नेवल बेस का, जो कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर 41 पे। और अभी तक लाइक नहीं किया तो भाई साहब लाइक कर दीजिए, एक एक शेयर जरूर कर दीजिए, थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाएगा और फिर कंटिन्यू क्लास करते रहेंगे। और चलेंगे क्वेश्चन नंबर 41 पे। एक बार फटाफट लाइक कर दीजिए जिसने भी लाइक नहीं किया है। पिंपरी किस लिए प्रसिद्ध है आपको बताना है। ये क्वेश्चन नंबर 41, पिंपरी किस लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए में दिया है रासायनिक कारखाने हेतु, ऑप्शन बी है उर्वरक कारखाने हेतु, सी में दिया है एंटीबायोटिक्स दवाओं के उत्पादन के लिए, और डी में दिया है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो पिंपरी किस लिए प्रसिद्ध है वो आपको बताना है, रासायनिक कारखाने, उर्वरक कारखाने, एंटीबायोटिक्स दवाओं के उत्पादन के लिए, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो चलिए फटाफट बताइए। चलिए मैं आपको बता दूं, पिंपरी जो सब प्रसिद्ध है वो है एंटीबायोटिक्स दवाओं के उत्पादन के लिए, जो कि सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर आपके किस पे, 42 पे। क्वेश्चन नंबर है 42, आपको ध्यान देना है। फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था वो आपको बताना है, किसने करवाया था। फतेहपुर सीकरी कहाँ पर है ये आपको बताना है। देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है, और हम बताते हैं फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया। ऑप्शन ए में दिया है लाल बलुआ पत्थर, बी है सफ़ेद संगमरमर, किससे करवाया है, किससे करवाया है ये बताना है। ओके, किसने करवाया ये भी, ये आप एच डब्ल्यू में बताइए, किसने करवाया, कहाँ पर है ये आपको बताना है। और मैं बताऊंगा किससे करवाया गया, राइट। लाल बलुआ पत्थर से, सफ़ेद संगमरमर से, काला संगमरमर से, या फिर काला पत्थर से। ओके, तो फतेहपुर सीकरी का निर्माण किससे करवाया गया है, किस पत्थर से करवाया गया है वो आपको बताना है। तो देखते हैं 42 का राइट आंसर क्या होगा, सबसे पहले कौन बताता है। चलिए मैं बता दूं आपको, ये जो फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया गया वो है लाल बलुआ पत्थर, जो कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर 43 पे, और क्वेश्चन नंबर 43 में दिया गया है I S O I S O नौ हज़ार क्या है? I S O nine triple zero क्या है? ये ऑप्शन ए में दिया है एक विदेशी कार है, ऑप्शन बी है नई आकाशीय गैलेक्सी है, सी में दिया है उच्च गुणवत्ता का मानक, या फिर डी है नई रॉकेट प्रौद्योगिकी है। तो देखते हैं सबसे पहले 43 का राइट आंसर कौन देता है। तो मैं आपको बता दूं I S O 9000 जो क्या है वो है, कौन बताएगा भाई साहब जल्दी से बताइए, वो है आपका उच्च गुणवत्ता का मानक है, जो कि आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर कितने पे, 44 पे। क्वेश्चन नंबर 44 में दिया है रुपया किस देश की मुद्रा है, नहीं है, ये आपको बताना है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। चलिए बताता है, 44 नंबर क्वेश्चन है और बताना है रुपया किस देश की मुद्रा नहीं है, ये बताना है। है तो बताइए दीजिएगा, नहीं है ये बताइए। ओके, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, ये तो आपको सही पता होगा कि भारत का रूप जो है करेंसी जो है मुद्रा जो है रुपया है, तो इसको हटा दीजिए। अब इस तीन में से बताइए कि इस तीन में से राइट आंसर क्या होगा। ओके, चलिए चलिए बताइए किसका आंसर होगा राइट, 44 का क्या आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 44 देखिए सबसे पहले कौन बताता है। तो चलिए मैं आपको बता दूं, यहाँ पे एक, एक जो ऑप्शन है और हटा दूं, बांग्लादेश का भी नहीं होता है, बांग्लादेश का क्या होता है वो बताइए और इसका बताइए। ओके, टक्का सुना आपने, टक्का रुपया किस देश की मुद्रा नहीं है। चलिए टाका जो बोलते हैं एक टका दो टका, ये कहाँ का है वो बताइए। तो मैं आपको बता दूं ये बांग्लादेश का ही जो है रुपया, रुपया किस देश की है, वो बांग्लादेश में ही रुपया नहीं चलता है, बाकी श्रीलंका में रुपया, पाकिस्तान, भारत रुपया चलता है, रुपया है। चलिए क्वेश्चन नंबर बताएंगे कितने नंबर, 45 नंबर क्वेश्चन है। और 45 नंबर क्वेश्चन में ब्रह्मा समाज के संस्थापक कौन थे, ये ऑलरेडी क्वेश्चन हो चुका है, फिर से एक बार आ गया है। चलिए इसे डायरेक्ट हम टिक करके निकलेंगे। इसे ब्रह्मा समाज के संस्थापक थे राजा राम मोहन राय, जो कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर 46 पे, बहुत नज़दीक आ चुके हैं तो इसलिए एक बार बोलूँगा कि शेयर ज़रूर कर दीजिए और जिसने भी लाइक नहीं किया भाई साहब लाइक कर दीजिएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर कितने पे, 46 पे। 46 में दिया है जिस प्रकार सत्यवादिता संबंधित है मिथ्यावादी से, उसी प्रकार निष्ठा संबंधित है किस चीज़ से, आपको बताना है। सत्यवादिता संबंधित है मिथ्यावादी से, तो निष्ठा संबंधित है किस चीज़ से, वफादार, कर्मिष्ठ, विश्वासघाती या फिर श्रमिक से। तो निष्ठा किस चीज़ से संबंधित है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर है 46। चलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाए आपका विश्वासघाती से।
ये आपको बताना था किस तरीके से, जैसे ये संबंधित है किससे आपका, मैं आपको बता दूं, जैसे आपका सत्य वादिता संबंधित था मिथ्यावादी से, उसी प्रकार जो निष्ठा संबंधित है विश्वासघाती से संबंधित है। चलेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे, सॉरी क्वेश्चन नंबर चलेंगे फोर्टी सेवन पे, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पे, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन में महाभारत के रचयिता कौन थे? मेरे ख्याल से सभी लोग बता देंगे। ऑप्शन ए है तुलसीदास, बी है सूरदास, सी है वेदव्यास और डी है पतंजलि। तो पतंजलि हटा दीजिए और चलिए अब तीन में से आंसर बताइए, तुलसीदास, सूरदास, वेदव्यास। चलिए सूरदास को भी हटा देते हैं और बताइए तुलसीदास होगा कि वेदव्यास होगा? महाभारत के रचयिता कौन थे? कौन थे, तुलसीदास या वेदव्यास? देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी सेवन और क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन का आंसर क्या होगा देखते हैं सबसे पहले कौन बताता। तो चलिए मैं बता दूं आपको, वो महाभारत के रचयिता थे वेदव्यास, जो कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर आपके फोर्टी एट पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट में दिया है भारत के प्रथम फील्ड मार्शल थे। चलिए ये आपको बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम फील्ड मार्शल थे। ऑप्शन ए है के एम करियप्पा, बी में दिया है H S H J Manekshaw और सी है सरोज दत्त और डी है के सुंदर जी। तो भारत के प्रथम फील्ड मार्शल थे वो कौन थे वो आपको बताना है। 48 नंबर क्वेश्चन है, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। 48 का राइट आंसर क्या होगा? चलिए मैं आपको बता दूं, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या होगा, क्या होगा? बहुत सारे बच्चे बोल लेंगे के एम करियप्पा, बट ये गलती है। आपका राइट आंसर हो जाएगा एस एच जे मानेकशा, जो कि बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भारत के प्रथम फील्ड मार्शल थे वो कौन थे? S H J, S H J Manekshaw. तो चलिए क्वेश्चन नंबर चलेंगे 49 पे, बहुत नज़दीक आ चुके हैं हम आप लोग। 49 पे, 49 नंबर क्वेश्चन है और भारतीय सिनेमा के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान हेतु दिया जाने वाला पुरस्कार है। सिनेमा के क्षेत्र में जो उल्लेखनीय योगदान दिया जाने, हेतु दिया जाने वाला पुरस्कार है वो कौन सा है वो आपको बताना है। ऑप्शन ए है रजत कमल, बी है स्वर्ण कमल, सी है दादा साहब फाल्के और डी है ज्ञानपीठ। तो मेरे ख्याल से ये भी बहुत लोगों को पता होगा, कुछ लोगों को नहीं पता होगा। हाँ, दादा साहब फाल्के राइट आंसर होगा क्या? यस और no? Dada Saheb Phalke right answer होगा या नहीं होगा? देखिए सबसे पहले कौन बताता है। तो चलिए जो राइट आंसर होगा वो दादा साहब फाल्के ही होगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाता है वो है दादा साहब फाल्के। और खेल प्रशिक्षक में द्रोणाचार्य दिया जाता है, आपको ध्यान है क्या? चलिए आगे बढ़ते हैं और चलेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी पे, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है। पचासवें नंबर पे आ चुके हैं। सूर्य ग्रहण की स्थिति तब होती है जब, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि आपके जीके में इतना हार्ड क्वेश्चन आता ही नहीं है। ऑप्शन ए है पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच हो, जो पृथ्वी हो सूर्य और चंद्रमा के बीच कहाँ पे हो, यहाँ पे पृथ्वी हो। और मान लीजिए ऑप्शन बी में दिया है चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में, जो चंद्रमा हो सूर्य और पृथ्वी के यहाँ पे बीच में हो। सी में दिया है चंद्रमा पृथ्वी के बाईं ओर हो, चंद्रमा जो हो पृथ्वी के बाईं ओर हो, तो बाईं ओर तो है ही है यहाँ पे। चलिए डी में दिया है उपरोक्त में से कोई नहीं, तो ऑप्शन के हिसाब से राइट आंसर आपको बताना है कि इसमें राइट आंसर क्या होगा। पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच हो, चंद्रमा सूर्य पृथ्वी के बीच, चंद्रमा पृथ्वी के बाईं ओर। तो चलिए सी आंसर तो होगा नहीं, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। चलिए अब आपको बताइए ए होगा, बी होगा या फिर डी होगा। तो ये है क्वेश्चन नंबर पचास और क्वेश्चन नंबर पचास का राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा जब सूर्य ग्रहण होगा तो वो होगा, सूर्य ग्रहण होगा जब कब होगा, कब होगा, चंद्रमा जो है सूर्य और पृथ्वी के बीच हो। चलिए इसको आप बताइए, आपके लिए ये एच डब्ल्यू है, ये क्वेश्चन आपके लिए एच डब्ल्यू है। और देखते हैं सबसे पहले कौन बताएगा कमेंट सेक्शन में। ओके, अब चलिए आपका बता दीजिए कि ये सेशन आपको कैसा लगा। ये इस तरीके से आपको क्वेश्चन 50 क्वेश्चन मैंने कराया है। इस क्लास में आपके 50 क्वेश्चन में कितने आंसर आपके सही हुए, 30 सही हुए, 35 सही हुए। इसमें अगर आपके 35 क्वेश्चन सही हुए हैं तो आप समझिए कि आपकी तैयारी चल रही है। ओके, अगर 35 हुए हैं तो, अगर 50 में से मतलब कि ठीक ठाक है तैयारी, ठीक ठाक तैयारी चले, 50 में से 30 हुआ है तो तैयारी आप कर रहे हैं, आपने पढ़ रहा, आप पढ़ रहे हैं। ओके, अगर 30 से नीचे आ रहे हैं तो थोड़ा सा आपको फोकस करने की ज़रूरत है, और जिसके 20 से कम है भाई साहब बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। और इतना जितना कराया जा रहा है उतना कर लीजिएगा, और जिसके 40 प्लस है वो आप अच्छी खासी तैयारी आपकी चल रही है, आप वैसे ही करते रहिए। ओके, और जिसके 50 में से 50 आए होंगे वो भाई साहब बारूद आदमी है, वो आपको जीके के पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप बस प्रैक्टिस सेट लगाते जाइए। ओके, चलिए, और मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक भी कराऊंगा। एक जीके का जादू प्लेलिस्ट है, तो एक बार जाके उसे ज़रूर देखिएगा, बहुत सारे टॉपिक उसमें जो है ट्रिक के माध्यम से कराए रख, करा रखा है मैंने होते, तो वहाँ पे आप ज़रूर उसमें कई सारे टॉपिक आपको क्लियर हो जाएंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। सच में सपना है Coastguard में ही जाना है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और भी बच्चों को हेल्प हो। एंड टेलीग्राम ज़रूरी है, इसका pdf आज आपको मिल जाएगा वहीं पे। ओके, तो वहाँ पे आपको pdf मिल जाएगा, आपको कोई भी टेंशन नहीं लेना, उतारने की जरूरत नहीं है, बस आपको एक बार pdf देखना है और फटाफट आंसर टिक करते चलना है। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।